Hi, this is Yukti and you are watching BingeCravings. और आज की हमारी रेसिपी है स्पिनच चीज़ रैप। ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है और साथ ही हेल्दी भी है। साथ ही इसकी बहुत सारी तैयारी आप पहले से करके रख सकते हैं और बाद में इसे बना के सर्व कर सकते हैं। अक्सर छोटे बच्चे हरी सब्जियां नहीं खाना चाहते हैं, तो ये स्पिनच रैप उनको न्यूट्रिटिव खाना खिलाने का बेस्ट तरीका है। लेकिन आज की रेसिपी को स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आप तक मेरे हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन पहुंचता रहे। और अगर आपको आज का वीडियो इंटरेस्टिंग लग रहा हो तो प्लीज़ इसे लाइक अभी से कर दें। आज की रेसिपी के लिए सबसे पहले हमें पनीर को मैरिनेट करना है। इसके लिए एक बोल में मैं डाल रही हूँ आधा कप दही। साथ ही मैं इसमें डाल रही हूँ वन एंड हाफ टेबल स्पून बेसन। बेसन को मैंने भून के रखा हुआ था। अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करें। हाफ टी स्पून धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर। अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें लाल मिर्च पाउडर ऐड करें। साथ ही अच्छे कलर के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून भुने हुए जीरे का पाउडर, एक टीस्पून कसूरी मेथी का पाउडर। अगर आपके पास कसूरी मेथी का पाउडर नहीं है तो आप इसके पत्तियां भी यूज़ कर सकते हैं। हाफ टी स्पून Garam masala, हाफ टी स्पून Chaat masala. साथ ही मैं इसमें डाल रही हूँ दो टेबल स्पून बारीक कटी हुई अदरक, मिर्ची और लहसुन। तीनों चीज़ों की टोटल क्वांटिटी दो टेबल स्पून थी। अच्छे से सारी चीज़ों को मिक्स करें। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक टेबल स्पून मूंगफली का तेल। आप चाहें तो सरसों का तेल भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आप मस्टर्ड ऑयल यूज़ कर रहे हैं तो पहले उसे अच्छे से स्मोक पॉइंट तक लाकर पका लें और फिर ठंडा करके इसमें डालें। सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं और अब मैं इसके अंदर डाल रही हूँ पनीर। पनीर को मैंने छोटे टुकड़ों में काट के रखा हुआ था और इसकी क्वांटिटी है 200 ग्राम। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करें ताकि मसाला पनीर को कोट कर सके। अब हम इसे आधा घंटे के लिए मैरिनेट होने रखेंगे। इस बोल को या तो आप किसी प्लेट से ढक दें या फिर क्लिंग फिल्म से रैप कर दें। जब तक पनीर मैरिनेट हो रहा है तब तक हम तैयारी कर लेते हैं wraps के डो की। wraps के लिए हमें चाहिए एक बड़ा मिक्सिंग बोल और इसमें मैं डाल रही हूँ एक कप आटा। एक कप आटे के साथ में मैं डालूंगी आधा कप मैदा। अगर आप चाहें तो टोटल क्वांटिटी मैदा की ही यूज़ कर सकते हैं, बट wraps को थोड़ा हेल्दी रखने के लिए मैंने इसमें आटा यूज़ किया है। और अब इसमें अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करें।
नमक के बाद मैं इसमें डालूँगी एक टेबल स्पून रिफाइंड ऑयल। डो तैयार करने के लिए हम यहाँ पर ना तो पानी यूज़ करेंगे और ना ही दूध। हम यहाँ पर यूज़ करेंगे पिसा हुआ पालक। पालक को मैंने उबाल के पीस लिया था। पालक के अच्छे कलर के लिए ये बहुत ज़रूरी है कि जब भी आप पालक उबालें तो पहले पानी को उबलने दें, उसके बाद ही उसमें पालक की पत्तियाँ ऐड करें। डो बनाते समय थोड़ा-थोड़ा पालक ऐड करें और इसका हमें एक सॉफ्ट डो तैयार करना है। पालक की वजह से न केवल wraps को एक सुंदर कलर मिलेगा बल्कि उसकी न्यूट्रिशन वैल्यू भी इम्प्रूव हो जाएगी। अगर आप चाहें तो पालक की जगह उबले हुए बीटरूट को भी यूज़ कर सकते हैं। और इसका हमें एक सॉफ्ट डो तैयार करना है। इस डो को भी हल्का सा ऑयल लगाकर मैं 15 मिनट के लिए रेस्ट दूंगी। आधा घंटा हो चुका है और अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट स्टेप की तरफ। आप चाहें तो पनीर को ग्रिल भी कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर पनीर को पैन में ही तैयार करूँगी क्योंकि पैन में पनीर तैयार करना थोड़ा ज़्यादा कन्वीनियंट है। एक नॉनस्टिक पैन में मैं डाल रही हूँ दो टेबल स्पून ऑयल और अब मैं इसमें डाल रही हूँ पनीर जो कि हमने मैरिनेट करके रखा हुआ है। गैस की फ्लेम को मीडियम पर ही रखें। पनीर को हमें तब तक कुक करना है जब तक कि ये अच्छे से सब तरफ से सिक ना जाए। जब ये एक तरफ से सिक जाए तब थोड़ा सा इसे स्टर करके दूसरी तरफ से सेक लें और इस तरह से हमें सिका हुआ पनीर तैयार करना है। गार्निशिंग के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ बारीक कटा हुआ हरा धनिया। हरा धनिया डालने के बाद में अच्छे से मिक्स करें और ये लीजिए हमारा पनीर तैयार है। इसे आप एक बोल में ट्रांसफ़र कर लें और जो हमने डो तैयार करके रखा हुआ था उसे भी हम अच्छे से स्मूथ कर लेते हैं। अब इस डो के मैं छोटे-छोटे बॉल्स बना के तैयार करूँगी और उन्हें हम रोटी की शेप में बेल लेंगे। आप चाहें तो थोड़े बड़े साइज़ के wraps भी तैयार कर सकते हैं और उसे बाद में दो से तीन टुकड़ों में कट कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर छोटे wraps ही तैयार कर रही हूँ। इन बॉल्स को हमें थोड़ा पतला ही बेलना है, बहुत ज़्यादा इसे थिक ना रखें। ये देखिए, ये इतना, इसको मैंने इतना पतला रखा हुआ है। इसी तरह से हमें बाकी के रोटियां भी बेल कर रखनी हैं। और अब बारी आती है इन्हें सेकने की। आप इन्हें एक नॉनस्टिक पैन पर सेक सकते हैं। इसे हमें थोड़ा सा ही सेकना है, ज़्यादा नहीं सेकना है। ये बस इतना हो जाए और इसके बाद ये सिक गया, बस इसे आप पैन से बाहर निकाल लें। इसी तरह से हमें बाकी के wraps भी सेक कर रख लेने हैं। wraps के सिक जाने के बाद में मैं इस तरह से कटी हुई प्याज में मिला रही हूँ थोड़ा सा नमक और साथ ही थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च, और इसके अलावा मैं इसमें डालूंगी कुछ बूंदें नींबू के रस की। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लें।
और ये लीजिए, रैप के लिए प्याज भी तैयार है। रैप बनाने के लिए मैं एक चपाती के ऊपर सबसे पहले रख रही हूँ चीज़ स्लाइस। हालांकि आप चाहें तो मोज़रेला चीज़ का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन wraps में चीज़ स्लाइसेस का टेस्ट बहुत अमेजिंग आता है। अब इसके ऊपर मैं रख रही हूँ paneer. Paneer की हमें मॉडरेट क्वांटिटी यूज़ करनी है। अगर आपने बड़े पीसेस मैरिनेट करते समय रखे हुए थे तो आप चाहें तो paneer को छोटे पीसेस में भी कट कर सकते हैं, ताकि हमें रैप बनाने में आसानी रहे। और अब मैं इसके ऊपर रख रही हूँ प्याज। और प्याज के बाद में फाइन चॉप की हुई कैप्सिकम। आप चाहें तो रेड बेल पेपर और येलो बेल पेपर का भी यूज़ कर सकते हैं। साथ ही मैं यूज़ कर रही हूँ कुछ कर्नल्स अमेरिकन स्वीट कॉर्न के। अगर आप चाहें तो इसमें बॉइल्ड मशरूम्स या फिर ऑलिव्स भी यूज़ कर सकते हैं। और इसके ऊपर मैं लगा रही हूँ थोड़ी सी मेयोनीज़। आप चाहें तो मेयोनीज़ की जगह पे ग्रीन चटनी भी यूज़ कर सकते हैं। और साथ ही आप लगा रही हूँ थोड़ी सी टमाटो केचप। और चपाती को आप दोनों तरफ से उठाकर इस तरह से बंद करें और ये आपका रैप तैयार है। और इसी तरह से हमें बाकी के wraps भी बनाने हैं। इस तरह से रैप बनाने के बाद में आप चाहें तो इसे पैन पर सेक सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर इन्हें ग्रिलर में सेक रही हूँ। ग्रिलर को मैंने प्री हीट करके रखा हुआ था और अब प्री हीटेड ग्रिलर पर मैं लगा रही हूँ थोड़ा सा बटर। बटर की क्वांटिटी भी मैंने बहुत कम ही रखी है। अपनी रेसिपीज़ में मैं ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करती हूँ कि मैं कम घी या तेल का यूज़ करूँ। जितने भी wraps आपको एक बार में सेकने हों आप ग्रिलर में रख सकते हैं। और इनके ऊपर भी मैं लगा रही हूँ थोड़ा सा बटर। बहुत ही कम क्वांटिटी में बटर की यूज़ कर रही हूँ, ज़्यादा बटर यूज़ नहीं कर रही हूँ। और अब मैं इसे लगभग तीन मिनट के लिए ग्रिल करूँगी। और ये लीजिए, हमारे टेस्टी wraps तैयार हैं। मैं इन्हें बीच में से कट करके सर्व करूँगी। आप चाहें तो बीच में से भी इसे कट कर सकते हैं या फिर इसे डायगोनल कट दे सकते हैं। और ये देखिए, ये देखने में भी कितना ज़्यादा टेम्पटिंग लग रहा है। तो आज की इस आसान और टेस्टी सी रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और अपना फीडबैक मेरे साथ शेयर करना ना भूलें। फिर मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ। Till then take care.